Hey guys, welcome to channel A1 Academy, जहां Bsc Nursing रिगार्डेड हर एक अपडेट आपको सबसे पहले देखने को मिल जाता है। यस गाइस, तो फाइनली हम बात करेंगे यहाँ पर पूरा form fill up procedure, online preference आपको किस टाइप फिल करना है, जो कि आज से आप सभी का कैप राउंड वन के लिए choice form fill up procedure start हो रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं, इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है, कोई भी पॉइंट आप मिस मत करिए ताकि आपसे कोई माइनर मिस्टेक हो। ठीक है, अगर आपने पूरे पॉइंट क्लियर कट कर लिए, जो न्यू रूल है सी ए टी सेल के देख लिए, तो आपसे कोई भी मिस्टेक नहीं होगी। ठीक है, यह मेरी गारंटी है। तो चलिए सबसे पहले तो मैं आपको यही बता दूँ कि ऑनलाइन प्रेफरेंस फिलिंग प्रोसेस क्या है। 2023, 24, 25 सेम प्रोसीजर रहती है, लेकिन इस बार थोड़े से न्यू रूल्स ऐड किए हैं। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले देखिए आप online preference filling process and selection process by CAP computerized round. The detail of state quota seat matrix available for the counseling and schedule of online preference form filling process will be published is due course. Okay, तो चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वही बताऊंगा। Admission to BSc nursing course academic year 2023-24, जो प्रेफरेंस फॉर्म आपको फिलअप करना है, इस वेबसाइट पे आपको जाकर प्रेफरेंस फॉर्म फिलअप करना है, चॉइस फॉर्म भर देना है। ठीक है, तो चलिए फॉर्म फिलअप करते हुए क्या कुछ आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ध्यान रखनी है। The candidate can fill online preference form multiple times before clicking submit button. देखिए, बिफोर, अगर आप अपने प्रेफरेंस मल्टीपल टाइम्स फिल कर सकते हो, बदल सकते हो, लेकिन before clicking submit button, submit button पर क्लिक करने से पहले कुछ भी कर सकते हो। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान में रखिएगा। Once submit button is click then there is no provision to change the preference, फिर आप प्रेफरेंस बदल नहीं सकेंगे। This preference will be use for first round and subsequent round. मैं इसीलिए आपको बोल रहा था, देखिए this preference, जो प्रेफरेंस आप आज देंगे वही प्रेफरेंस आज कल परसों तीन डेज है आपके पास चॉइस फॉर्म फिलअप करने के लिए। ठीक है, इस तीनों दिनों में आप चॉइस फॉर्म फिलअप करके देते हो और जो भी आपने प्रेफरेंस सिलेक्ट किए है, कॉलेज सिलेक्ट किए है, वही आपका सिलेक्शन बताएंगे। ठीक है, मतलब उसी से आपका सिलेक्शन जो कॉलेज में होगा वो कॉलेज आपको कैप राउंड वन में अलॉट होगा। अब देखिए आप upgradation in subsequent round is compulsory. ठीक है, आप अपग्रेडेशन कर सकते हो, लेकिन आपका कैप राउंड वन बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं फिर से लाइन यहाँ पर पढ़ लेता हूँ। This preferences will be use for first round and subsequent round, upgradation is subsequent round is compulsory. तो फाइनली आप देख सकते हो कि सब सब्सिक्वेंट राउंड मतलब हर एक राउंड के लिए यही प्रेफरेंस आपके माने जाएंगे। तो मैं बेटरमेंट कैसे होता है, बेटरमेंट क्या होता है, then one mop up round के बारे में सब कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलने वाली है चॉइस फॉर्म फिलअप करते समय। ठीक है, तो आपको एक एक पॉइंट ध्यान रखना है। तो वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाएगा, आ, तो आपको यहाँ पर थोड़ी स्पीड बढ़ानी है वीडियो की, तो स्पीड बढ़ा के देखिएगा। तो चलिए आप देख सकते हो, फिर आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे रखी है स्टेट सेल ने। There shall be two or more round of selection of candidate depending on the availability of vacant seat. जितने भी वैकेंट सीट है उसके डिपेंड पर ही आप सभी के जो राउंड है क्या वन टू थ्री यह लिए जाएंगे। The selection will be on the basis of merit and the preference submitted by the candidate. जो प्रेफरेंस आप देते हो उसके ऊपर ही आप सभी की ओवरऑल मेरिट जो है आपकी वो प्रेफरेंस पर ही आप सभी का सिलेक्शन बताएगी। For second and subsequent round no separate online preference will be fill by the candidate. देखिए जो आपके कैप राउंड टू थ्री फोर फाइव जितने भी होंगे तो आपका कैप राउंड वन में जो आपने प्रेफरेंस दिया है वही प्रेफरेंस रहने वाला है, ठीक है। तो आपको कैप राउंड वन के लिए प्रेफरेंस लिस्ट अच्छे से बनानी है। चाहे तो आप इस व्हाट्सअप नंबर पे कॉल कर सकते हो, व्हाट्सअप नंबर पे कॉल तो नहीं होगा, आप मैसेज कर दीजिए, आपको रिप्लाई आ जाएगा। चाहे काउंसलिंग सपोर्ट टीम में आप हिस्सा लेने लेना चाहते हो तो आज लगभग फोर नाइन नाइन का ऑफर चल रहा है, तो आप फटाक से सब्सक्रिप्शन खरीद के ओवरऑल उनसे बात कर लीजिए, ठीक है। Bscnursing के ही स्टाफ है, लगभग पाँच से सात मेंबर आपको हेल्प करने के लिए रेडी है, जो कि आपका प्रेफरेंस लिस्ट बना के देंगे, आपको किस टाइप कॉलेज डालना है, आपके रैंक और आपके परसेंटाइल पर आपको बताएंगे, ताकि कोई मिस्टेक आपसे न हो। साथ में आप सभी का फॉर्म फिलअप करने में हेल्प करने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आप देख सकते हो जो कि इंपॉर्टेंट है आपका फर्स्ट राउंड, ठीक है। फिर आप ओनली यहाँ पर जो कि सेकंड और थर्ड राउंड में आपको बेटरमेंट ये सब करने को मिलेगा, लेकिन प्रेफरेंस आप बदल नहीं पाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है then one the second and subsequent round no separate online preference will be fill by the candidate. The choice of courses and colleges once entered online shall be final and irrevocable. तो आप देखिए यहाँ पर एक बार एंटर कर दिया तो it's a revocable, ठीक है। This final data shall be use in entire selection process up to आपके एडमिशन होने तक आपका यही एंटायर डाटा यहाँ पर रहने वाला है कैप राउंड वन का। जो कॉलेज कोड, अब देखिए आप Bsc Nursing के डिफरेंट डिफरेंट कॉलेज कोड जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको पूरा बताऊंगा, जो इंपॉर्टेंट नहीं है तो मैं आपको शॉर्ट में मेरे लैंग्वेज में बोल दूंगा, ठीक है। अभी कॉलेज कोड का क्या मामला होता है, बहुत सारे कॉलेज देखते हो आप, कॉलेज कोड होता है, बहुत सारे ऐसे भी कॉलेज होते हैं कि इसमें इन्वॉल्व नहीं होते लेकिन कॉलेज कोड दिया होता है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, आपको लिस्ट में, आपके लिस्ट में आपको कॉलेज कोड मिलेंगे, वहाँ पर जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे, चॉइस फिलिंग करेंगे, तब वहाँ पर जो कॉलेज दिखते हैं वो आपको डाल देने हैं, ठीक है। आपको वहाँ पर कॉलेज कोड भी मेंशन है, इसका यही कहना है। Then one college code is given to the existing college, ठीक है। For some this course the seat may be not available for Maharashtra B S C nursing C I T two thousand twenty three quota during round. बहुत सारे ऐसे कॉलेज होते हैं ड्यूरिंग राउंड आपको वह दिखाई नहीं देंगे, ठीक है। तो उसमें जो कॉलेजेस आपको दिखाई देते हैं विथ कोड आपको वहाँ पर सिलेक्ट कर भर, भर देना है, ठीक है। Therefore candidate who despite to O P T options for these seats can exercise the preference in the preference form system for these seats considering eventually of availability of such seat. फिर यहाँ पर बात आती है फ़ीस की, तो फीस पर वीडियो बनाया है वो देख सकते हो। Bsc Nursing की गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस यहाँ पर आपको दे रखी है, ठीक है। मैं आपको फॉर्म फिलअप करते हुए जो इंपॉर्टेंट है वही बता रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप देखिए यहाँ पर इन सेकंड राउंड, ठीक है। तो सेकंड राउंड में क्या कुछ होने वाला है। In second round, if number of seat is increases in existing seat in the same institute, then fresh preference will not be called. Okay, तो अगर सीट बचते भी है सेकंड राउंड के लिए, फिर भी आपको जो कि फ्रेश प्रेफरेंस आपका एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। While submitting the choice student should note this point, ठीक है, ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। Then one candidate should fill his most preferred college code as preference number 1, follow by next choice as preference number 2. 1, 2, 3, 4 जितने कॉलेज है आपको डालने हैं वो आप डाल सकते हो। So on while filling the college code 4 digit number should be entered in boxes. While filling the college, आप देखिए, while filling the college code 4 digit number should be enter in boxes of BSc nursing CET 2023 preference form. तो आपको कॉलेज कोड यहाँ पर मेंशन करने हैं वहाँ पर, ठीक है, यह ध्यान में रखिएगा। Then हाँ, कॉलेज कोड डालते हुए कोई भी गलती मत करिए। Candidate must be very careful while filling the preference form. Candidate can fill minimum one preference preference और any desire number of preference for CET 2023। आप आपके हिसाब से एक प्रेफरेंस डाल सकते हो, 100 प्रेफरेंस डाल सकते हो, जितने कॉलेज है उतने प्रेफरेंस डाल सकते हो, लेकिन प्रेफरेंस आप किस टाइप डाल रहे डाल रहे हैं वह इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर आपको व्हाट्सअप ग्रुप दिख रहा है, अभी मैसेज कर दीजिएगा और काउंसलिंग परचेज परचेस कर लीजिएगा, तो आपको पूरी हेल्प जो टीम है Bsc Nursing स्टाफ की वो आपको हेल्प करने वाली है। नहीं तो आप क्या गड़बड़ कर देते हो मैं आपको बताता हूँ। यह माइनर मिस्टेक हर स्टूडेंट करेगा, ठीक है। तो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ क्या कुछ माइनर मिस्टेक आपको नहीं करनी है, ठीक है। इस माइनर मिस्टेक से आप बचना है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर स्टूडेंट को चाहिए एक्स कॉलेज, ठीक है। For example X college student को चाहिए और उसको पता नहीं कि एक्स कॉलेज का कट ऑफ कितना है, यह एक्स कॉलेज मेरे को कितने प्रेफरेंस लिस्ट में रखना है, मतलब 9 नंबर, 8 नंबर, 10 नंबर, ठीक है। तो स्टूडेंट क्या कर देता है, फॉर्म फिलअप करते समय, ठीक है, फॉर्म फिलअप करते समय यहाँ पर A B C then one Y and finally X डालता है, ठीक है, जो कॉलेज उसको चाहिए, ठीक है। तो आपको पता होता है कि ऊपर के कॉलेज मेरे को मिलेंगे नहीं, लेकिन यह आपका एनालिसिस है, ठीक है। तो आप करते हो यहाँ पर ऐसी फिलिंग लिस्ट और फोर्थ फिफ्थ नंबर आप एक्स कॉलेज डाल रहे हो, तो आपको वाई कॉलेज या फिर सी कॉलेज मिल जाता है। तो आप मतलब देखिए आपको एक्स कॉलेज जाना था और आपको सी और वाई मिल गया, मतलब यही माइनर मिस्टेक आप करते हो। आपको प्रेफरेंस का अगर कुछ ज्ञान नहीं है, आपको प्रेफरेंस लिस्ट के बारे में पता नहीं है, प्रीवियस 2 ईयर का कट ऑफ क्या गया था, हर एक कॉलेज का ओवरऑल डाटा एनालिसिस क्या होता है, वहाँ पर कितने सीट्स होते हैं, अगर आपको इन्फॉर्मेशन पता नहीं है तो आप अभी भी यहाँ पर जो कि काउंसलिंग पेड कोर्स परचेस कर सकते हो, जो कि आपको पूरा ग्रुप हेल्प करने वाला है आपकी चॉइस फिलिंग, प्रेफरेंस फिलिंग और आपकी फॉर्म फिलअप करते समय क्या कुछ आपको ओवरऑल रिक्वायरमेंट है वह सब आपको प्रोवाइड करा के देगा। तो चलिए सोच क्या रहे हो, अभी यहाँ पर आपको व्हाट्सअप ग्रुप दिख रहा है, वहाँ पर आप मैसेज करिए या फिर link available in description box और फॉर्म फिलअप करके वहाँ पर आप ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। विद इन 1 आवर आपको मेरी टीम यहाँ पर आपको कांटेक्ट कर लेगी, आपके प्रॉब्लम आपके डाउट सॉल्व हो जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। If a candidate does not give preference for a particular code, आप देखिए इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, if a candidate does not give preference for a particular code, चाहे गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो, then it means that she is not interested desiring to take the seat, ठीक है। Candidate should note that there will be no change Deletion, addition, his her list of preference at later date stage. तो आपको यह भी बात ध्यान में रखनी है, ठीक है। आपको प्रेफरेंस देना है अच्छे से। प्रेफरेंस लिस्ट में आपको कोड क्या कुछ डालना है उस पर मैं लाइव वीडियो एक स्टूडेंट का मैं फॉर्म फिलअप करके दिखाऊंगा, वो भी आप वीडियो देख के फॉर्म फिलअप करिएगा। और ये जो गाइडलाइन है इसे पूरा फॉलो करिए, माइनर मिस्टेक मत करिए, ठीक है। Then one important मैं आपको बता दूँ, then one फिर बात आ जाती है यहाँ पर स्टेटस रिटेंशन फॉर्म, जो कि मैंने काउंसलिंग ग्रुप में भी डाला है। Then one आपको भी मैंने बताया था कि एनेक्सचर वन टेलीग्राम पे भी दे दे रखा है आपको pdf, वो आपको डाउनलोड करके ओवरऑल फिलअप कर देना है। लेकिन कैप राउंड वन के लिए आपको यह काम नहीं आएगा, आपके एडमिशन जब होगी तब काम आएगा, तो इसे इग्नोर करिए। Then one retention form का मैं और एक वीडियो अपलोड कर दूंगा, don't worry. अभी आपको जो इंपॉर्टेंट है वही मैं बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपको वेबसाइट है, आप देखिए based on preference give the seat will be allotted on merit and allotment display on the website. जो आप आपकी मेरिट लिस्ट है उसके हिसाब से आप प्रेफरेंस लिस्ट, लिस्ट बनाइए और प्रेफरेंस डालिए। Candidate to whom a seat has been allotted in first round on the basis of merit cum preference will have to compulsory join the college and uh, courses so allotted within prescribed period as per schedule by com completing the requisite formalities. Okay, तो मैं आपको एक और बात बता दूं इम्पोर्टेंट। मान मान लीजिए कि आपको फर्स्ट प्रेफरेंस में आपने एक कॉलेज रख रख दिया तो आपको मिल गया, ठीक है। ऐसा तो नहीं होता फर्स्ट कॉलेज आपको नहीं मिलता, और बहुत सारे स्टूडेंट फर्स्ट कॉलेज जो मिलना है वही डालते हैं। अगर आपने फर्स्ट कॉलेज डाल दिया और आपको वह मिल गया तो आपको वह लेना ही पड़ेगा, वहाँ जाके फ़ीस पेमेंट सब कुछ करके एडमिशन ले लेनी पड़ेगी, ठीक है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि आप जो है काउंसलिंग कोर्स परचेस करके उनसे सब कुछ इन्फॉर्मेशन पूछ लो या फिर आपके Doubt पूछ लो, कोई गड़बड़ मत करिए, ठीक है। Cap round one is most important और अभी भी काउंसलिंग टीम आपके लिए हाजिर है, सपोर्ट करने के लिए हाजिर है, ठीक है। आप उन्हें व्हाट्सअप मैसेज कर दीजिए। Then one important information है मॉप राउंड रिगार्डेड। तो मॉप राउंड का आप अभी से टेंशन मत लीजिए। मॉप राउंड के बारे में मैं uh, अगर फर्दर सीट्स आपके बचते हैं तो मैं इस पर वीडियो बना दूंगा। Then one अगर ऐसा हो जाता है, ये देखिए आप, all the candidate who have fill the preference form and to whom a seat could not be allotted in first round. आपको अगर आपने सारे फॉर्म फिलअप कर दिए, प्रेफरेंस भी डाल दिया, फिर भी आपको कॉलेज नहीं मिला, will be held eligible for allotment of seat in the subsequent round. मतलब देखिए फॉर्म आपने भर दिया, प्रेफरेंस भर दिए, कैप राउंड वन में आपको कॉलेज नहीं मिला तो फिर यानी कि फर्दर जो राउंड होंगे वन टू थ्री फोर जितने भी राउंड होंगे तब तक आपको ओवरऑल आप सभी राउंड में एलिजिबल हो, ठीक है। आपको फिर से फॉर्म फिलअप करने की ज़रूरत नहीं या फिर प्रेफरेंस लिस्ट बनाने की ज़रूरत नहीं, यही प्रेफरेंस आपका वहाँ पर भी as it is cover up हो जाएगा।
After counselling the first round for further round candidate who has been allotted a seat earlier round and join the course as also the candidate who have not been allotted any yet will eligible in subsequent round. आप एलिजिबल हो। देन वन आप बेटर बेटरमेंट चांसेस भी आपको मिल जाएगा। Betterment chances will be given to the candidate who have already been allotted seat. अगर आपको सीट मिला तो उसे ही बेटरमेंट का ऑप्शन आएगा। After selection in any round if candidate fails to join the college he she will be in ineligible for subsequent admission. मान लो आपको कैप राउंड वन में एडमिशन मिल गया, कॉलेज अलॉट हो गया, आपने कोई भी एक्शन नहीं ली तो आपका वह सीट आ, मतलब रद्द हो जाएगा। After the first round competent authority may conduct the subsequent cap round based on the same preference form. आप देखिए यह बार बार देखिए आप सेम प्रेफरेंस फॉर्म मतलब प्रेफरेंस लिस्ट इतनी इंपॉर्टेंट होती है। अगर मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, अगर आपको कोई भी आइडिया नहीं प्रीवियस ईयर कट ऑफ क्या गया था, किस कॉलेज का कट ऑफ कितना जाता है, किस कॉलेज में कितने सीट है, कितने गर्ल्स कितने बॉयज़ है, आपकी category S C S T O B C है, फिर आपके कैटेगरी के सीट कितने हैं। मुझे यहाँ पर मैंने मान लो एक दो तीन चार पाँच, मैंने पाँच कॉलेज डाले, मेरे को पाँचवा कॉलेज चाहिए था और आपको तीसरा कॉलेज मिल गया, तो यह ठीक नहीं है, ठीक है। इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि आप काउंसलर टीम के साथ आप बात कर लीजिए, मैंने आपको इसलिए नंबर दिया है। ओनली मैसेज कर सकते हो आप उनको, ठीक है, कॉल पिकअप नहीं करेंगे वो। देन वन, यह बात बार बार आ रही है यहाँ पर देखिए, आफ्टर द सॉरी देखिए आफ्टर द फर्स्ट राउंड, ठीक है, after the first round competent authority may conduct subsequent cap round based on the same preference merit list and no separate preference shall be required for filling the candidate for the subsequent computerized cap round. Those candidate who are selected but not join a fill status retention form and join and resign after allotment of seat, ठीक है, आप रिज़ाइन भी कर सकते हो, ठीक है, रिज़ाइन भी कर सकते हो आप और रिटेंशन फॉर्म भर के आप अपना एडमिशन भी कंफर्म कर सकते हो। Will not be consider eligible for further cap round. अगर आप सीट लेते नहीं तो आप फर्दर राउंड के लिए एलिजिबल नहीं है। Then one including the mop up round admission process. However such a candidate who does not have any seat in the hand shall be consider eligible for institutional round. तो आपको अगर कोई भी सीट अलॉट नहीं होता, वैसे तो काउंसलर टीम आपके साथ अप टू योर सिलेक्शन है, बट अगर आपको कोई सीट अलॉट नहीं होता कैप राउंड वन टू थ्री में, फिर भी आप इंस्टीट्यूशनल लेवल का राउंड खेल सकते हो और इसके रिगार्डेड मैं एक कंप्लीट वीडियो आपके लिए बनाऊंगा, ठीक है। देन वन आप टेंशन मत लीजिए, P W D vacant seat, mop up round, mop up round का टेंशन मत लीजिए। मॉपअप राउंड का क्या कुछ है इन्फॉर्मेशन ओनली मैं एलिजिबिलिटी बता देता हूँ। All candidate admitted in one cap round one two and secure the admission but not fill status retention form. आपको अलॉट हो गया, आपको सीट अलॉट हो गया कैप राउंड वन टू में, बट आपने स्टेटस रिटेंशन फॉर्म ही फिलअप नहीं किया, ठीक है।
Then one all the candidate who are wait listed and to whom choice was not awaiting during first round and second round, यह सब एलिजिबल है मॉपअप राउंड के लिए। और कौन से कैंडिडेट मॉपअप राउंड के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, यह भी बात इंपॉर्टेंट है। Candidate to whom a seat has been allotted in computerise cap round, अगर आपको आ, मतलब आपको सीट मिल गया, आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप एलिजिबल नहीं हो। Candidate who has fill status retention form, candidate who has fill status, अगर आपने स्टेटस रिटेंशन फॉर्म भर के अपना एडमिशन ले लिया तो आप मॉपअप राउंड के लिए एलिजिबल नहीं हो। आपने स्टेटस रिटेंशन फॉर्म भरा फिर भी आप एलिजिबल नहीं हो। Those candidate who are join and resign after allotment of seat in previous round, अगर आपको एडमिशन मिला फिर भी आपने रिज़ाइन कर दिया, uh, वह सीट नहीं ली तो भी आप एलिजिबल नहीं हो। बेटरमेंट का ऑप्शन आपने क्लिक किया तो आप एलिजिबल हो, डोंट वरी, ठीक है, वह इन्होंने नहीं लिखा है यहाँ पर। Institutional level round for vacant seat, मैं आपको बाद में यह बता दूंगा क्या होता है। तो डिसिप्लिन, देन वन आपका ओवरऑल ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म, ठीक है। तो आप एक ही बात ध्यान में रखिएगा यहाँ पे कि आप आज, कल या परसों तीन डेज़ में अगर फॉर्म फिलअप कर रहा कर रहे हो, ठीक है, ऑनलाइन प्रेफरेंस फिलिंग प्रोसेस, तो आप कोई भी माइनर मिस्टेक मत करिए। माइनर मिस्टेक करेंगे तो आप ओवरऑल राउंड से बाहर हो सकते हो या फिर आपको आपका मन चाह कॉलेज नहीं मिल सकता। तो मैं आपके लिए इसलिए यहाँ पर व्हाट्सअप नंबर छोड़ के जा रहा हूँ, आप इन पे मैसेज कर सकते हो, ठीक है, व्हाट्सअप मैसेज कर दीजिएगा, कोई प्रॉब्लम होगी तो रिप्लाई आता है तो ठीक, या फिर आप हमारा जो यहाँ पर काउंसलिंग कोर्स चल रहा है, पेड कोर्स, यह आप ज्वाइन कर लीजिए। ओनली फोर नाइन नाइन का है, कीमत बढ़ने ही वाली है, आज लगभग शाम तक कीमत बढ़ जाएगी, ठीक है। अभी भी कीमत बढ़ी होगी, एक बार आप चेक कर लीजिए, फोर नाइन नाइन का है तो आप परचेस करके विद इन वन आवर उनसे कांटेक्ट कर सकते हो, या फिर वह आपको तुरंत कांटेक्ट कर देंगे। आपकी प्रेफरेंस लिस्ट किस टाइप बनानी है, आपके परसेंटाइल आपके रैंक के ऊपर देख लेंगे और फाइनली आपका ऑनलाइन प्रेफरेंस फिलिंग प्रोसेस में पूरा मदद होने वाला है। तो चलिए गाइस, सोच क्या रहे हो, अभी फटाफट से एनरोल कर लीजिए और हाँ, फॉर्म अच्छे से भरिए। तो चलिए गाइस, नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक्स।